दोस्तों, हाल ही में ऑनरेबल इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अपनी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट देते हुए ये स्पष्ट किया कि मस्जिदों में अजान के लिए loudspeakers का इस्तेमाल करना एक मौलिक अधिकार नहीं है। ये कोई पहला मौका नहीं है जब किसी कोर्ट की तरफ से इस पूरे मसले पर कोई जजमेंट आई हो। इससे पहले भी हमें देखने को मिलता है कि honourable Calcutta high court and even honourable supreme court की तरफ से भी इस पूरे मसले पर जजमेंट्स आ चुकी हैं। आज की अपनी इस वीडियो में हम इन सभी जजमेंट्स को डिस्कस करेंगे और साथ ही में देखेंगे कि स्पेसिफिकली इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इस पूरी जजमेंट में क्या-क्या बातें कही। So welcome to study IQ, my name is Chand Kuba. अगर आप मेरी वीडियोस की पीपीटीज डाउनलोड करना चाहें तो टेलीग्राम के इस चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने यह स्पष्ट किया कि इसमें कोई दो राय नहीं है कि अजान जो है वो इस्लाम में एक असेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है। But at the same time ये भी कहा कि भाई यूज ऑफ माइक्रोफोन्स और use of loudspeakers is definitely not an essential religious practice in Islam. यानी कि अजान तो एक असेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है, बट माइक्रोफोन्स या loudspeakers का इस्तेमाल करना कहीं नहीं लिखा हुआ कि वो एक असेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है। साथ ही में ये भी स्पष्ट किया गया कि Azan can be recited by muezzins from minars of mosque. जो मुअज्जिन होते हैं वो अजान यहाँ पर कर सकते हैं। कहाँ से? जो मीनार होती हैं मॉस्क की, जो मस्जिदों की मीनार्स होती हैं वहाँ पर जाके करें, और ह्यूमन वॉइस में इस जो अजान है उसे रिसाइट किया जा सकता है। आप माइक्रोफोन्स का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर ये स्पष्ट कर दिया गया कि भाई जब ह्यूमन वॉइस में, जब नेचुरल वॉइस में मुअज्जिन अजान रिसाइट करते हैं तो उन्हें किसी भी तरह से हिंडर नहीं किया जाएगा, क्योंकि ये उनका एक मौलिक अधिकार है। बट अगेन माइक्रोफोन्स या loudspeakers का इस्तेमाल करना एक मौलिक अधिकार है ही नहीं। दूसरी बात यहाँ पर यह स्पष्ट किया गया, अब देखिए पूरी जजमेंट में जो मेन मुद्दा था वो क्या था, वो यहाँ पर हाई कोर्ट ने आइडेंटिफाई किया। जो मेन मुद्दा था वो ये था कि whether any order prohibiting or restricting the recitation of azan through sound amplifying devices is violative of article 25 of the constitution. जो मेन कंटेंशन थी ना पिटिशनर्स की, वो यही थी कि जब आप, यानी कि जब सरकार हमें अजान के लिए loudspeakers नहीं इस्तेमाल करने देती है तो ऐसे में हमारा जो आर्टिकल 25 में हमारा जो मौलिक अधिकार है उसका हनन होता है। तो हाईकोर्ट ने कहा कि चलो यही चेक कर लेते हैं कि क्या वाकई में आर्टिकल 25 में दिए गए आपके जो मौलिक अधिकार है उनका हनन होता है। इसमें पिटिशनर ने क्या क्या बातें कही, सबसे पहले वो देख लेते हैं। पिटिशनर ने कहा that they can not be prohibited और restricted from reciting azaan through the use of loudspeakers, offering, uh, for since offering azaan through sound amplifying device is integral part of Islam. इन्होंने तो बात ही यहां से ये शुरू की कि भाई loudspeakers का इस्तेमाल करके अजान रिसाइट करना हमारा एक असेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है और वो आप हमसे नहीं छीन सकते। अगर आप ऐसा करते हो तो आर्टिकल 25 में दिए गए हमारे मौलिक अधिकारों का हनन होता है।
इन्होंने ये भी कहा, जो पिटिशनर्स हैं उन्होंने ये भी कहा कि भाई जो अजान है it was introduced by Prophet Muhammad. उस समय में जब प्रॉफिट मोहम्मद ने अजान को इंट्रोड्यूस किया गया था तो उस समय में एक पर्सन जो है वो मॉस्क में लाउड वॉइस में अजान रिसाइट करते थे। बट कहते जी with passage of time population बढ़ रही है, पॉपुलेशन बढ़ रही है, एरिया वाइड हो रहा है, ऐसे में जो बिलीवर्स ऑफ इस्लाम हैं उन्हें बुलाने के लिए या उन तक आवाज़ पहुंचाने के लिए loudspeakers का इस्तेमाल करना ज़रूरी हो गया है। इसीलिए कहते जी आ, इस्लाम में जो अजान है along with the loudspeakers एक इंपॉर्टेंट पार्ट बन गया है और आर्टिकल 25 के तहत वो हमारा एक जो है रिलीजियस प्रैक्टिस है और वो हमारा एक Fundamental Right है। ये बात कही पिटिशनर्स ने, यानी कि उन्होंने ये बात कही कि इसके बेसिस पर फिर आगे गवर्नमेंट ने क्या कहा, गवर्नमेंट ने अपना जवाब देते हुए क्या कहा, चलिए वो भी देख लेते हैं। गवर्नमेंट की तरफ से जो एडिशनल एडवोकेट जनरल प्रेजेंट हुए उन्होंने कहा that right contained in article 25 of the constitution is subject to public order, morality and health and part 3 of the constitution. देखिए भाई उन्होंने भी स्पष्ट किया कि देखिए भाई 25 जब हम पढ़ते हैं वो हमें क्या करता है, हमें फ्रीडम ऑफ रिलीजन तो देता है, बट फ्रीडम ऑफ रिलीजन एक एब्सोल्यूट रिलीजन का फ्रीडम नहीं है। आर्टिकल 25 में भी there are reasonable restrictions given in article 25 itself. हम अभी आर्टिकल 25 पढ़ेंगे। आर्टिकल 25 में ही रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस दे दी गई और कहा गया, ये स्पष्ट किया गया कि भाई एक तरफ आपके पास ये फ्रीडम ऑफ रिलीजन है, but at the same time आपको इन इन चीजों का ध्यान रखना होगा before practising the freedom of religion. क्या है वो प्रैक्टिसिंग, क्या क्या चीजों का ध्यान है, सब्जेक्ट टू पब्लिक ऑर्डर, दूसरा है मोरालिटी, तीसरा है हेल्थ एंड चौथा है कि दूसरों के जो मौलिक अधिकार हैं, पार्ट 3 में दिए गए दूसरों के जो मौलिक अधिकार हैं उनका हनन नहीं होना चाहिए आपके रिलीजन के फ्रीडम से। यानी कि मेरे पास ये अधिकार है कि मैं अपने धर्म को किसी भी तरीके से यहाँ पे प्रैक्टिस, प्रोफेस या प्रोपेगेट करूं, but at the same time जब मैं अपने धर्म को प्रैक्टिस, प्रोफेस या प्रोपेगेट कर रहा हूं तो मेरे पास ये अधिकार नहीं है कि मैं दूसरों के जो Fundamental Rights हैं उनको यहां पर इन्फ्रिंज करूं। तो ये आर्ग्यूमेंट दी गई गवर्नमेंट की तरफ से। साथ ही में एक और आर्ग्यूमेंट ऐड की गई कि rule 5 of the noise pollution regulation and control rules of 2000, in short the noise pollution rules, states that a loudspeaker or a public address system shall not be used except after obtaining the written permission from the authorities. कहा जी देखो जो नॉइस पोल्यूशन रूल्स हैं उनमें भी ये रूल 5 स्पष्ट करता है कि भाई अगर आपको loudspeaker का इस्तेमाल करना है तो अथॉरिटीज की परमिशन के बिना आप नहीं कर सकते। साथ ही में नॉइस पोल्यूशन रूल्स के ऊपर हमारी एक वीडियो भी ऑलरेडी आ चुकी है, उसमें भी हमने स्पष्ट किया था कि भाई अथॉरिटीज जो है वो किन किन सिचुएशंस में रिटर्न परमिशन दे सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हर सिचुएशन में ही आप जो है अनलिमिटेड यूज की परमिशन ले सकते हो अथॉरिटीज से, नहीं। वहां पर हमने नॉइस पोल्यूशन रूल्स में जब हमने डिस्कस किया था उस वीडियो में, तो उसमें भी हमने ये डिस्कस किया था कि भाई अथॉरिटीज भी सर्टेन सिचुएशंस में ही रिटर्न परमिशन दे सकती हैं loudspeaker के लिए।
तो अब यहां पर ये दो कंटेंशन दी जाती हैं गवर्नमेंट की तरफ से। ऑनरेबल हाई कोर्ट ने दोनों पार्टीज को सुनने के बाद कहा कि भाई जो पिटिशनर की आर्ग्यूमेंट है कि भाई loudspeaker का इस्तेमाल एक एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है, तो कहते जी वो जो आर्ग्यूमेंट है ना वो टोटली मिसकंसीव है और टोटली बेसलेस आर्ग्यूमेंट है। ऐसे में हाई कोर्ट ने कहा कि सबसे पहले तो हमें दोनों आर्टिकल्स को पढ़ना चाहिए, आर्टिकल 25 और आर्टिकल 19 क्लॉज 1 एंड क्लॉज 2 को पढ़ना यहां पर चाहिए। क्या क्या बातें लिखी गई हैं आर्टिकल 19 में और आर्टिकल 25 में, सबसे पहले वो पढ़ लेते हैं। देखिए भाई आर्टिकल 19(1 में हमें जो है सबसे पहले 19(1) ए में freedom of speech and expression मिला हुआ है, यानी कि आपके पास बोलने की, अभिव्यक्ति की आजादी है हर नागरिक के पास। कहता जी all the citizens have the freedom of speech and expression, but at the same time article 19 clause 2 में ही इस अभिव्यक्ति की आजादी के ऊपर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगा दी गई, यानी कि मेरे पास जो बोलने की या अभिव्यक्ति की आजादी है वो अनलिमिटेड नहीं है, उसके ऊपर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस भी आर्टिकल 19(2 में ही लगा दी गई। क्या है रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस? कहता है जी nothing in clause A of the clause 1 shall affect the operation of existing law or prevent the state from making any law in so far as such law imposes reasonable restrictions on the ex- exercise of right conferred by the said subclause in the interest of sovereignty। यानी कि आप कुछ भी बोल रहे हो इन चीजों के खिलाफ नहीं जाना चाहिए, आप कुछ भी अभिव्यक्त कर रहे हो आप देश की संप्रभुता से खिलवाड़ नहीं कर सकते, देश की इंटीग्रिटी से खिलवाड़ नहीं कर सकते, आपकी बोली हुई बात से सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट को कोई खतरा नहीं पहुंचना चाहिए, हमारी जो स्टेट के फ्रेंडली रिलेशंस हैं दूसरी स्टेट्स के साथ उनको खतरा नहीं पहुंचना चाहिए, पब्लिक ऑर्डर जो है वो यहाँ पे डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए, डिसेंसी एंड मॉरलिटी को खतरा नहीं पहुंचना चाहिए और किसी कोर्ट का कंटेम्प्ट नहीं होना चाहिए या फिर डेफेमेशन और इंसाइटमेंट ऑफ एन ऑफेंस नहीं होना चाहिए। सो ये आर्टिकल 19 है, 19(1) 2 ये तो हमने बात की। उसके बाद आर्टिकल 25 क्या कहता है, बहुत ही शानदार आर्टिकल, कहता है जी right to freedom of religion, freedom of conscience की बात की गई, freedom of profession, practice and propagation की बात की गई। अब ये जो फ्रीडम ऑफ कॉन्शियंस है ये है इनर फ्रीडम, इसके ऊपर तो कोई रोक लगी नहीं है, इंडिया में तो लगती नहीं है। हाँ, चाइना जैसे देश है वहां पर आप क्या सोचते हो उसके ऊपर भी कंट्रोल करने की कोशिश की जाती है, बट इंडिया में क्या है, हाँ यहाँ पर हमारा जो right to freedom of conscience है ये हमारा अनलिमिटेड राइट है, यानी कि इसके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन ऐसा सच नहीं है। आपके मन की बात है, आपके अंतरात्मा की बात है, आप कुछ मर्जी सोचो। लेकिन freedom of profession, practice and propagation ये सिर्फ इंटरनल मैटर्स नहीं है, ये एक्सटर्नल मैटर्स भी हैं। इससे इसमें इनमें पोटेंशियल है कि हम दूसरों को भी इंपैक्ट कर सकते हैं, तो इनके ऊपर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगा दी गई। अब यहां पर कहता है जी सब्जेक्ट टू, देखो बात ही इन्होंने यहां से शुरू की कि भाई ये जो तीनों हैं ये अनलिमिटेड नहीं है। यहां पर भी इन्होंने क्या कह दिया, सब्जेक्ट टू, कहता है जी subject to public order, morality and health and to the other provisions of this part. यानी कि चार सब यहां पर कंडीशंस लगा दी गई कि आपके पास फ्रीडम ऑफ रिलीजन है। कहता है जी subject to public order, morality, health and the other provisions of this part, all the persons, एक एक वर्ड इंपॉर्टेंट है, सभी के पास, सिर्फ सिटीजन्स नहीं, all the persons are equally entitled to freedom of conscience and the right to freely to profess, practice and propagate religion. देखिए भाई, यहां पर यह कहा गया कि आप हर व्यक्ति के पास freedom of conscience and right to practice, profess and propagate the religion है, बट सब्जेक्ट टू, सब्जेक्ट टू क्या, subject to public order, morality, health and the fundamental rights of others. तो इन चारों चीजों का ध्यान रखते हुए आप अपना रिलीजन एंजॉय कर सकते हो। अब यहां पर ना एक दो वर्ड्स इंपॉर्टेंट है, पहला है प्रोफेस, दूसरा है प्रैक्टिस एंड तीसरा है प्रोपागेट। अब इन वर्ड्स को आगे हम डिस्कस करेंगे। देखिए, इसको पढ़ने के बाद, आर्टिकल 19 और आर्टिकल 25 को पढ़ने के बाद ऑनरेबल हाई कोर्ट क्या करते हैं, ऑनरेबल हाई कोर्ट जो है वो कलकत्ता हाई कोर्ट की एक जजमेंट का जिक्र करते हैं। अब कलकत्ता हाई कोर्ट के सामने भी एक हिंदू रिलीजन की एक ऑर्गेनाइजेशन ने यहाँ पर कुछ इसी तरह की एक पिटीशन लेकर आए थे। उन्होंने कहा था कि जी हम जो डेली पूजा करते हैं वो हमें इजाज़त दी जाए कि हम एम्पलीफाइंग डिवाइस के थ्रू उन पूजा को डेली बेसिस पे कर सकें। उस केस का नाम था Om Birangana religious society versus state and others. इसमें कैलकाटा हाई कोर्ट ने स्पष्ट किया था that the right to propagate one's religion means right to communicate. अब देखिए यहां पर एक शब्द हमने यूज किया था राइट टू प्रोपागेट। अब क्या कहा, that right to propagate one's religion, right to propagate one's religion means right to communicate a person's belief to others and to expose the tenets of the that faith. यहां पर यह स्पष्ट किया गया कि प्रोपागेट करने का मतलब क्या होता है कि मैं अपने धर्म के बारे में दोनों दूसरों को बता रहा हूं, दूसरों को बता रहा हूं कि मेरे धर्म में, मेरे फेथ में क्या-क्या बातें हैं। The question is whether the right to propagate religion includes the right to use the loudspeakers और माइक्रोफोन फॉर द पर्पस। और यहां पर कहते जी सवाल क्या उठता है, सवाल ये उठता है कि क्या मैं दूसरों को अपने धर्म के बारे में बताने के लिए आप एक loudspeaker का या माइक्रोफोन का इस्तेमाल कर सकता हूं? तो यहां पर इन्होंने दो बातें कही इसके जवाब में। पहली बात तो ये that there can not be any dispute that the sound is known as the source of pollution. पहली बात तो ये कि जो loudspeakers होते हैं उनसे जो साउंड निकलती है उसमें वो loudspeakers जो हैं वो साउंड पोल्यूशन का एक कारण बनते हैं, पहली बात तो ये। और दूसरी बात ये कहते जी undoubtedly one can practice, profess and propagate religion as grant, guaranteed under Article 25 clause 1 of the Constitution, but that is not an absolute right. The provisions of Article 25 is subject to the provisions of Article 19(1)(a) of the Constitution.
On true and proper construction of the provisions of 25(1) read with 19(1)A of the Constitution, it cannot be said that a citizen should be coerced to hear anything which he does not like or which he does not require. अब देखिए भाई, ये दोनों का यहाँ पे जिक्र कर दिया। एक तरफ है आर्टिकल 25(1) जहां पर ये अधिकार आपको मिल गया कि भाई आपके पास प्रोफेस, प्रोपेगेट एंड प्रैक्टिस करने का अधिकार है, यानी कि आप दूसरों को बता सकते हो अपने धर्म की बातें, प्रोपागेट कर सकते हो आप दूसरों को इस मंशा से कि दूसरे आपके धर्म के बारे में जाने और अट्रैक्ट हों, इस मंशा से प्रोपागेट कर सकते हो। But at the same time आप ये भी कह सकते हो कि जी 91 में मेरे पास अधिकार है that I can free, there is a freedom of speech and expression. But at the same time इन्होंने क्या कहा, जब आप 25(1 को और 19(1)A को इकट्ठे पढ़ते हो तो आप ये पाते हो कि 19(1)A पे तो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस भी लगी हुई हैं। आप 25(1 में कहते हो जी मेरे पास अधिकार है टू प्रोपागेट माय रिलीजन, आप ये भी कहते हो कि 19(1)A में मेरे पास अधिकार है to express myself, but at the same time आप 19(1)A पढ़ो तो सही, 19(1)A एक एब्सोल्यूट राइट नहीं है। 19(1)A के ऊपर 19(2 में ही रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगा दी गई हैं। तो हाईकोर्ट ने क्या कहा, कहते जी 19(1)A को पढ़ो, 25(1 को पढ़ो, उसके बाद फिर आप 19(2 को तो डेफिनेटली पढ़ोगे ही ना। और 19(2 में क्या किया, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगा दी हैं, यानी कि आप दूसरों को कोअर्स नहीं कर सकते हो अपने धर्म के टेनेंट्स बताने के लिए, अपने धर्म के जो भी फीचर्स हैं उनको बताने के लिए दूसरों को आप धक्के से नहीं सुना सकते हो, फोर्सफुली उनको नहीं सुना सकते हो, which he does not like और which he does not required। जो दूसरों को सुनने की इच्छा नहीं है या वो दूसरा सुनना चाहता नहीं है, उसको कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, आप धक्के से थोड़ी ना कह सकते हो कि भाई मेरे धर्म में ये ये बातें हैं। तो जब आप loudspeaker यूज कर रहे हो, कोई भी धर्म का व्यक्ति loudspeaker यूज कर रहा है, तो क्या हो रहा है, जो नहीं सुनना चाहता उसे भी सुनना पड़ रहा है। तो ये कहते जी अलाउड नहीं है। दूसरी बात यहां पर जो है, कहते जी the subsequently the issue of using sound amplifying for the purpose of reciting Azan. अब ये हाई कोर्ट, कैलकाटा हाई कोर्ट के पास ही दूसरा एक केस आया था। दूसरा केस भी देख लो, Maulana Mufti Saeed Mohammad Nurur Rahman Barkati versus state of West Bengal. अब ये जो केस था इसमें स्पेसिफिकली मैटर ही यही था कि अजान के लिए loudspeakers इस्तेमाल किए जाने चाहिए या नहीं। इसमें भी कैलकाटा हाई कोर्ट ने यह स्पष्ट किया था that Azan was certainly an essential part of Islam, held that the use of microphones or loudspeakers were not an essential and an integral part of Azan. So Calcutta High Court जो है इन दोनों ही जजमेंट्स में ये क्लैरिफाई कर चुके हैं कि भाई देखो आपके पास right to freedom of religion तो है, बट उसका इस्तेमाल, आई मीन उसको आप इस्तेमाल करने के लिए loudspeakers का इस्तेमाल करोगे, ये कहीं नहीं लिखा हुआ है। फिर तीसरी यहाँ पर जो जजमेंट का जिक्र किया गया आज की, ये जो Allahabad हाई कोर्ट की जजमेंट थी उसमें जो तीसरी एक जजमेंट का जिक्र किया गया वो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट थी, church of God full Full Gospel in India versus K K R Majestic. So ये जो जजमेंट थी इसमें भी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कई सारी बातें कही थी। इनफैक्ट यहाँ पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 25 को आर्टिकल 21 से जोड़ा था। बड़ी इंटरेस्टिंग यहाँ पर लिंकिंग की हुई है, वो हम यहाँ पर देख लेते हैं। कहते जी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने क्या क्या बातें कही, बड़ी पढ़ने लायक बातें हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग बातें हैं। कहते जी no religion or religious sect can claim that the use of loud speaker or a similar instrument for prayers or for worship or for celebrating religious festivals is an essential part of the religion which is protected under 25। कहते हैं कोई रिलीजन ये क्लेम कर ही नहीं सकता कि भाई हमारे धर्म में loudspeakers का इस्तेमाल करना एक असेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है और आर्टिकल 25 में प्रोटेक्टेड है। कहते हैं जी ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है। We hold that there is no fundamental right to use loudspeakers or similar instruments under Article 19(1)(a) of the Constitution. अब ये एक और बढ़िया बात कह दी कि आर्टिकल 19(1)(a) में freedom of speech and expression तो है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो loudspeaker से ही आप यूज करोगे। आप ये नहीं कह सकते कि जी loudspeaker ही दो हमें तभी हमारा freedom of speech and expression होगा। फिर कहते हैं जी on the contrary the use of such instrument contrary to noise pollution rules will be a violation of fundamental rights of citizens under Article 21 21 of the Constitution. कहते एक चीज तो ये कि आपके पास 19(1)(a) में या 25 में loudspeaker का इस्तेमाल करने का फंडामेंटल राइट है नहीं। दूसरी बात, ऑन the contrary अगर आप यूज करते हो तो आप दूसरे सिटीजन्स का आर्टिकल 21 में दिया हुआ राइट टू लाइफ जो है ना उसे वायलेट कर रहे हो, तो सोच समझ के इस्तेमाल करना। फिर क्या कहता है जी, आ, कहते हैं जी as well as the fundamental rights of citizens of not being forced to listen something which they do not desire to listen. यानी कि अगर आप loudspeaker का इस्तेमाल कर रहे हो तो आप सिटीजन्स को वो सुनने पर मजबूर कर रहे हो जो वो सुनना नहीं चाहते। अब कमिंग टू this case, इस केस पे वापस आते हुए हाई कोर्ट ने क्या कहा, कहते जी a citizen has right to leisure, right to sleep, right to not to hear, right not to remain silent, right to read, right to speak with others. अब ये कहते जी ये सारे राइट्स मिले हुए हैं एक सिटीजन के पास सारे। अब आप मेरे को बताओ ये जो सारे राइट्स हैं, right to sleep, right to hear, remain silent, ये वो, ये सारे किन किन आर्टिकल्स के तहत कवर हो रहे हैं, ये आप मेरे को कमेंट करके बताओगे। कहते हैं जी use of microphone certainly take away right of the citizens to speak with others, right to read, right to think, right to sleep. कह रहे जब माइक्रोफोन इस्तेमाल हो रहे हैं तो नेचुरल सी बात है जो सिटीजन्स हैं वो आपस में बात नहीं कर पाते, सो नहीं पाते, पढ़ नहीं पाते, तो क्या हो गया, माइक्रोफोन्स या loudspeakers दूसरों के फंडामेंटल राइट्स का हनन कर रहे हैं जो कि नहीं अलाउड है। आर्टिकल 25 में भी हमने पढ़ लिया। Then there may be heart patients or patients suffering from nervous disorder and they may be compelled to bear this serious impact of the sound pollution which has had an adverse effect on them. It creates health problem. So again article 21 पे बात आती है, आर्टिकल 25 पे भी बात आती है।
No person has the right to take away the right of others. There is no freedom of religion in the country except provisions of Article 25 of the Constitution, which is subject to. कहते जी देखो, किसी भी व्यक्ति के पास ये अधिकार नहीं है कि वो दूसरों के मौलिक अधिकारों का हनन करे। आर्टिकल 25 में ही आपको फ्रीडम ऑफ रिलीजन मिला है ना, उसमें भी तो आपने सब्जेक्ट टू कर दिया ना। सब्जेक्ट टू क्या? Public order, health, morality and provision of the part 3 of the constitution. फिर कहता है जी freedom of religion is subject to the others rights as guaranteed under Article 19(1)(a) of the Constitution, namely religious freedom cannot be, uh, cannot abridge and uh, take away or suspend the others' right under Article 19(1)(a) regarding their freedom of speech and expression. कह रहे जी जब आप loudspeakers का इस्तेमाल करते हो, दूसरों को जो आर्टिकल 19(1)(a) में freedom of speech and expression मिला हुआ है वो आप छीन रहे हो, वो आप नहीं छीन सकते in the garb of using your loudspeakers और आर्टिकल 25 में दिए गए आपके अधिकारों को, ठीक है। सो ये यहां पर कहते हुए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई use of loudspeakers is not a fundamental right for the purpose of reciting azan or for that matter any other religious activity. I hope कि आपको ये जजमेंट समझ आई होगी। अगली वीडियो में फिर एक बार मिलेंगे। Till then thank you and आपके कमेंट्स का इंतजार रहता है भाई, तो बताना जरूर, ठीक है। अगली वीडियो में मिलेंगे। Till then thank you and have a great day ahead.